नमस्कार दोस्तों चत्तीजगर लेटिस्ट न्यूज अपडेट में तो इस समय की बड़ी घटना सामने आई है बिजली के अवैद कनेक्शन निली किसान की जान खेद गया किसान पडोसी के बिछाये तार की चपेट में आया परिजनों का हंगामा चत्तीजगर के बिलासपूर में बिजली कर्ट से किसान की मौत हो गई इस घटना के बाद गुस्साए परिजनों ने जम कर हंगामा मचाया उनका कहना था कि बिजली का अवैद कनेक्शन लेकर बोर्वेल लगाया है जिसके चलते उनके घर कमाने वाले की मौत हुई है उन्होंने कारवाई की मांग करते हुए शव उठाने से मना कर दिया घटना मस्तूरी थाना क्षेत्र की है लिमत्रा पंचायत के ग्राम खपरी में रहने वाले संगुलाल टंडन किसान थे सोमवार सुभा वेधान की निंदाई के लिए अपने खेत जाने के लिए घर से निकले थे पडोसी किसान ने अपने खेत में काटा तार लगा रखा है इसी काटा तार से पडोसी खेत के किसान सहित्तर ने अपना बोर्वेल चलाने के लिए बिजली का कनेक्शन लिया है बिजली कनेक्शन का तार बीच से कटा हुआ था इसके कारण काटा तार में भी कर्ट प्रवाहित हो रहा था इससे अंजान किसान काटा तार को छुआ, तब वो कर्ट की चपेट में आकर चिपक गया और मौके पर ही उसकी मौत हो गई इस दोरान किसान की लाश वहां घंटो पड़ी रही, लेकिन किसी की नजर नहीं पड़ी दोपहर करीब तीन बजे ग्रामीन खेत की ओर गए, मेड के पास किसान की लाश देखकर उन्होंने उनके परिजन को सूचना दी घटना की जानकारी मिलते ही परिजन वहां पहुँच गए, फिर कुछ देर बाद पुलिस भी पहुँच गई मौके पर पहुची पुलिस ने जाच शुरू करते हुए शव को पोस्ट माटम के लिए भेजने की बात कही इससे नाराज परिजन भढ़क गए, उनका कहना था कि अवैद बिजली कनेक्शन लेकर तार खीचा गया है बोर्वेल लगाने वाले किसान की लापरवाही से उन्होंने मौत होने का आरोप लगाया और ततकाल कारवाई करने के साथ ही मुआवजा दिलाने की मांग पर अड़ गए इस दोरान भढ़के परिजनों ने शव उठाने से भी पुलिस को रोक दिया हाला कि बाद में पुलिस ने समझाईश दी और जाच के बाद कारवाई करने का भेरासा दिलाया साथ ही मुआवजा राशी दिलाने की बात कही पुलिस की समझाईश पर परिजन शांत हुए तब जाकर शाम को किसान के शव को उठवा कर अस्पताल भेजा गया देर शाम होने के कारण उसका पोस्ट माटम नहीं हो पाया है